हाय, इस वीडियो में हम समझेंगे सोवेरनिटी ऑफ the parliament. देखिए, जो doctrine of sovereignty of parliament है ये लिया गया है ब्रिटिश पार्लियामेंट से। Sovereignty of Parliament का मतलब ये होता है कि supreme power in the legislature, मतलब लॉ मेकिंग में जो सुप्रीम पावर है उसी को doctrine of sovereignty of parliament बोला जाता है, और ये लिया गया है ब्रिटिश पार्लियामेंट से। तो एवी डाइसी जो कि ब्रिटिश जूरिस्ट है, उन्होंने कहा कि जो ब्रिटिश पार्लियामेंट है वो लॉ को बना भी सकती है, उसको अमेंड भी कर सकती है, उसको सब्स्टिट्यूट भी कर सकती है, रिपील भी सक-, कर सकती है, और ये किसी भी लॉ के केस में। तो जो एवी डाइसी है ब्रिटिश जूरिस्ट, उन्होंने ये बताने की कोशिश किया कि जो ब्रिटिश पार्लियामेंट है इसके पास काफ़ी पावर है in the process of law making, in the process of amendment, amendment the law, then substitute and repeal any law. उसके बाद डी वोल्मे ने क्या कहा, ये एक ब्रिटिश पॉलिटिकल एनालिस्ट है, उन्होंने कहा कि जो ब्रिटिश पार्लियामेंट है ये कुछ भी कर सकती है, वो एक्सेप्ट कुछ भी कर सकती है in the sense of the law. तो except, except make a women to a man and man to a women, तो ये छोड़ के, मतलब एक वीमेन को, एक औरत को मैन बनाने के अलावा और मैन को वीमेन बनाने के अलावा जो ब्रिटिश पार्लियामेंट है, जो ब्रिटिश पार्लियामेंट है ये कुछ भी कर सकती है in the process of the law making. Then जो ब्रिटिश पार्लियामेंट है ये किसी भी लॉ को, मतलब जो कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ होती है उसको ऑर्डिनरी लॉ के जरिए, मतलब जो ऑर्डिनरी लॉ की जो प्रोसेस होती है सेम प्रोसेस फॉलो करते हुए कोई भी कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ को बना सकती है, उसको अमेंड कर सकती है, उसको सब्स्टिट्यूट कर सकती है या उसको रिपील कर सकती है। हमारे इंडियन पार्लियामेंट में अलग-अलग प्रोसेस है, मतलब ऑर्डिनरी लॉ के केस में सिंपल मेजोरिटी चाहिए, then special majority, इस टाइप की एब्सोल्यूट मेजोरिटी, इफेक्टिव मेजोरिटी, इस टाइप की मेजोरिटी लगती है अलग-अलग टाइप के लॉ के लिए। लेकिन जो ब्रिटिश पार्लियामेंट है वहाँ पे जो ऑर्डिनरी लॉ के लिए जो प्रोसेस लगती है सेम प्रोसेस कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ बनाने के लिए भी वहाँ पे लगती है। मतलब किसी भी लॉ को बनाना है, अमेंड करना है, सब्स्टिट्यूट करना है, रिपील करना है, तो सिर्फ एंड सिर्फ ऑर्डिनरी प्रोसेस ही लगती है। मतलब जिस तरह से ऑर्डिनरी लॉ के लिए जो प्रोसेस है सिंपल प्रोसेस, वही पार्लियामेंट, मतलब जो ब्रिटिश पार्लियामेंट वो यूज करती है। अब देखिए जो ब्रिटिश पार्लियामेंट है वो उसको, उसके कोई भी लॉ को जो जुडिशरी है उसको डिक्लेयर नहीं कर सकती है इनवैलिड। मतलब पार्लियामेंट के द्वारा, जो ब्रिटिश पार्लियामेंट के द्वारा अगर कोई कानून बनाया जाता है तो उसको जुडिशरी, जो ब्रिटिश जुडिशरी है उसको इनवैलिड डिक्लेयर नहीं कर सकती है on the base of the judicial review. तो वहाँ पे कोई भी जुडिशियल रिव्यू टाइप का सिस्टम नहीं है ब्रिटेन में।
लेकिन इंडिया में क्या है, इंडिया में जो इंडियन पार्लियामेंट है मेनली ये पूरी तरह से सोवेरेन बॉडी नहीं है। अब सोवेरेन बॉडी नहीं है, क्यों नहीं है? क्योंकि देखिए इंडिया में क्या है, एक रिटर्न रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन है, तो पार्लियामेंट को जो संविधान में लिखा गया है उसी के हिसाब से काम करना होता है। साथ ही साथ इंडिया में क्या है, फेडरल सिस्टम है, मतलब यहाँ पे दो गवर्नमेंट है, एक यूनियन गवर्नमेंट है और दूसरा स्टेट गवर्नमेंट है। तो दोनों को अपने अपने दायरे में रह के ही अपने कानून को बनाना होता है, क्योंकि दोनों के जो पावर है, लॉ मेकिंग जो पावर है वो दोनों का अलग अलग है। देन यहाँ पे जो कोर्ट है वहाँ पे जुडिशियल रिव्यू का सिस्टम है, तो हाई कोर्ट हो गया या सुप्रीम कोर्ट हो गया, दोनों के पास ये पावर है कि वो लॉ को क्या कर सकता है, रिव्यू कर सकते हैं अपनी जो पावर है जुडिशियल रिव्यू इसके बेस पे। देन हमारे यहाँ पे फंडामेंटल राइट्स है, तो फंडामेंटल राइट्स को भी वायलेट नहीं करना चाहिए जो भी पार्लियामेंट के लॉ बनाए जाते हैं, क्योंकि जो फंडामेंटल राइट्स है ये क्या है, जस्टिसेबल है। तो ये सभी कारण है जिसके वजह से जो इंडियन पार्लियामेंट है ये पूरी तरह से सोवेरेन नहीं है, इसके ऊपर में लिमिट है। और लिमिट क्या है, ये सभी लिमिट है जिसको अभी हम वन बाय वन डिटेल में समझेंगे। सबसे पहले written nature of the constitution. तो हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है ये क्या है, एक fundamental law of the land है हमारे देश का। कॉन्स्टिट्यूशन में डिफाइन है अथॉरिटी, ज्यूरिडिक्शन और जो भी nature of inter inter relationship between the three organ. अब थ्री ऑर्गन कौन से कौन से, एक तो लेजिस्लेचर हो गया, एग्जीक्यूटिव एंड जुडिशरी। इन तीनों में क्या-क्या पावर का सेपरेशन है, साथ ही साथ किस तरह से तीनों अपना रोल निभाते हैं, ये सभी क्या है, सेपरेट है। तो यहाँ पे तीनों ऑर्गन अलग-अलग है और इन तीनों का क्या पावर है ये कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा गया है। उनकी अथॉरिटी क्या रहेगी, उनका ज्यूरिडिक्शन क्या रहेगा और इन तीनों में किस तरह से इंटर रिलेशनशिप रहेगा while working on the any any किसी भी कानून के ऊपर में। तो पार्लियामेंट को अपने लिमिट में रह के ही काम करना होता है। तो no legal distinction between the legislative and constituent authority, ये किस केस में हो रहा है, ये, ये हो रहा है मेनली ब्रिटिश पार्लियामेंट में। ब्रिटिश पार्लियामेंट में कोई भी लेजिस्लेटिव या कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी के बेस पे कोई भी लीगल डिस्टिंक्शन नहीं है। तो सर्टन अमेंडमेंट, जैसे कि हमारे देश में क्या है, कुछ ऐसे अमेंडमेंट होते हैं जिसमें हाफ ऑफ द स्टेट का कंसेंट जरूरी होता है। लेकिन ब्रिटेन के केस में क्या है, ब्रिटेन में कोई भी रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है लाइक इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। तो इसका मतलब क्या है, वहाँ पे, वहाँ पे fundamental law of the land नहीं है। कहाँ पे, ब्रिटेन में। देन जो सेकंड पॉइंट है दैट इज जो सेकंड लिमिट है on the parliament जो इंडियन पार्लियामेंट्री सिस्टम है उसके ऊपर जो लिमिट के लिए जो सेकंड जो लिमिट है that is the federal system. India में क्या है, फेडरल सिस्टम है, मतलब क्या है, पावर जो है वो डिवाइड है यूनियन और स्टेट के बीच में। हमें पता है जो सेवन्थ शेड्यूल है वहाँ पे लिस्ट है जिसमें यूनियन लिस्ट है, स्टेट लिस्ट है और एक कॉन्करेंट लिस्ट है। तो पार्लियामेंट किस चीज़ के ऊपर कानून बना सकता है? सिर्फ यूनियन और कॉन्करेंट लिस्ट। कॉन्करेंट लिस्ट कौन सी होती है? जहाँ पे यूनियन एंड स्टेट दोनों कानून बना सकते हैं। तो एक्सेप्ट कुछ एक्सेप्शन है यहाँ पे मेनली, कौन से एक्सेप्शन के बेस पे जो पार्लियामेंट है वो स्टेट लिस्ट के ऊपर कानून बना सकता है। तो ये मेनली फाइव एबनॉर्मल सर्कमस्टेंस है और ये लिमिटेड टाइम पीरियड के लिए मेनली। तो इन पाँच सिचुएशन के आधार पे ही पार्लियामेंट जो है वो स्टेट के सब्जेक्ट के ऊपर कानून बना सकता है। अदरवाइज पार्लियामेंट के पास क्या पावर है? सिर्फ यूनियन लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट, इन दोनों ही लिस्ट के ऊपर कानून बना सकती है। सिर्फ यही कुछ एक्सेप्शन है जिसके आधार पे, मतलब यही कुछ फाइव एबनॉर्मल सर्कमस्टेंस है जिसमें पार्लियामेंट स्टेट लिस्ट के कुछ सब्जेक्ट के ऊपर कानून बना सकता है। जैसे कि जब राज्यसभा कोई ऐसा रिजोल्यूशन पास करे तब पार्लियामेंट कानून बना सकता है, या ड्यूरिंग नेशनल इमरजेंसी, या जब स्टेट खुद ही रिक्वेस्ट करे पार्लियामेंट को कि कानून बनाइए, या कोई इंटरनेशनल एग्रीमेंट को इम्प्लीमेंट करना है, इंटरनेशनल जो भी एग्रीमेंट होता है उसको इम्प्लीमेंट करना है, इस केस में भी पार्लियामेंट स्टेट के सब्जेक्ट के ऊपर कानून बना सकता है। या जब स्टेट में प्रेसिडेंट रूल लगता है तब पार्लियामेंट स्टेट लिस्ट के ऊपर, मतलब स्टेट लिस्ट में जो सब्जेक्ट है उसके ऊपर कानून बना सकता है। अब जो थर्ड लिमिट है, जो पार्लियामेंट्री, जो जो Sovereignty of Parliament है उसके ऊपर पे लिमिट डालता है, that is the judicial review. देखिए हमारे यहाँ पे क्या है, जो जो जुडिशरी है वो क्या है, इंडिपेंडेंट है, तो इसीलिए इसीलिए हमारे यहाँ पे क्या है, जुडिशियल रिव्यू है। तो जो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट है ये दोनों किसी भी पार्लियामेंट के कानून को, अगर वो पार्लियामेंट का कानून संविधान के हिसाब से नहीं है या जो एज पर द कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से नहीं है तो उसको नल एंड वॉइड कर सकता है, अल्ट्रा वायर्स कर सकता है, मतलब अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर सकता है। लेकिन ब्रिटेन के केस में जुडिशियल रिव्यू का कोई भी प्रोविज़न नहीं है। तो जो ब्रिटिश कोर्ट है जब वो कोई भी लॉ को, पार्लियामेंट्री लॉ को यूज़ करता है, जब भी किसी स्पेसिफिक केस में उनको एग्जामिन करना हो या उसकी कॉन्स्टिट्यूशनलिटी को चेक करना हो या लीगलिटी को चेक करना है या कोई भी रीजनेबलनेस रीजनेबलनेस चेक करना हो, तो इस समय पार्लियामेंट के लॉ को अप्लाई करता है। कौन? ब्रिटिश ब्रिटिश लॉ। लेकिन इंडिया के केस में क्या है, इंडिया के केस में जो जुडिशरी है वो कॉन्स्टिट्यूशन को एज अ रेफरेंस देखता है और उसी के बेस पे पार्लियामेंट के जो लॉ है उसको चेक करता है अपने जुडिशियल रिव्यू के बेस पे। तो इस तरह से जो जो सोवेनिटी है इंडियन पार्लियामेंट की वो क्या है, लिमिट करता है जुडिशियल रिव्यू। अब फंडामेंटल राइट भी जो सोवेनिटी होती है पार्लियामेंट की उसको लिमिट करता है, क्योंकि हमारे यहाँ पे क्या है, जो फंडामेंटल राइट है ये जस्टिसेबल है। तो अब देखिए अगर जो अब ये जो फंडामेंटल राइट है ये एक्चुअली रेस्ट्रिक्ट करते हैं अथॉरिटी ऑफ द पार्लियामेंट को, क्योंकि आर्टिकल 13 में क्या लिखा गया, आर्टिकल 13 में ये लिखा गया कि मेनली ये जो फंडामेंटल राइट है ये प्रोहिबिट करते हैं स्टेट को कि वो कोई ऐसा लॉ ना बनाए जो कि फंडामेंटल राइट को टोटली, टोटली क्या ले सके, ले सके या उसको एब्रोगेट कर सके। तो पार्लियामेंट्री लॉ जो है ये कॉन्ट्रावेंस है फंडामेंटल राइट्स के, अगर इस तरह का होता है तो उस लॉ को नल एंड वाइड डिक्लेयर किया जाता है जुडिशरी के द्वारा। लेकिन ब्रिटिश पार्लियामेंट में कोई भी फंडामेंटल राइट सिटीजन को दिए नहीं गए हैं, तो इसीलिए जो ब्रिटिश सिटीजन है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि जो ब्रिटिश सिटीजन है उनके पास कोई भी फंडामेंटल राइट नहीं है, ऐसा नहीं है। ब्रिटिश में भी, ब्रिटेन में भी काफ़ी फंडामेंटल राइट है, वहाँ के जो सिटीजन है उनको भी काफ़ी ज़्यादा लिबर्टी है, क्योंकि वहाँ पे कौन सा सिस्टम चलता है, रूल ऑफ द लॉ चलता है। तो अथॉरिटी एंड ज्यूरिडिक्शन जो है इंडियन पार्लियामेंट का, इसको मेनली डिफाइन किया गया है, इसके ऊपर में लिमिट डाला गया है, इसको रिस्ट्रेन किया गया है। लेकिन जैसे अमेरि-, जैसे ब्रिटेन में, ब्रिटेन में क्या है, ब्रिटेन में ये सभी चीज़ें, ये जो डेफा-, जो उनका जो पार्लियामेंट्री सिस्टम है वहाँ पे कोई भी ऐसी अथॉरिटी या उनके ज्यूरिडिक्शन को कोई भी डिफाइन नहीं है, लिमिट नहीं है, वो रिस्ट्रेन नहीं किया गया है। तो हम बोल सकते हैं कि जो इंडियन पार्लियामेंट है ये अमेरिकन कांग्रेस जैसा है, क्योंकि वहाँ पे भी जो अमेरिका का जो कांग्रेस है, कांग्रेस मतलब वहाँ का जो पार्लियामेंट है, वहाँ के पार्लियामेंट को कांग्रेस बोला जाता है अमेरिका में। तो हमारा जो पार्लियामेंट है Indian parliament, it is just like a American Congress, क्योंकि वहाँ पे भी अमेरिकन कांग्रेस के ऊपर भी उनको भी लिमिट किया गया है, उनके ऊपर भी जो रूल एंड रेगुलेशन है वो डिफाइन किए गए। लेकिन ब्रिटिश पार्लियामेंट जो है ये अमेरिकन, अ, अमेरिकन पार्लियामेंट और इंडियन पार्लियामेंट से टोटली अलग है। ठीक है, हम टोटली नहीं लेकिन बहुत हद तक अलग है। तो इस तरह से हमने इस वीडियो में क्या क्या जानने की कोशिश किया कि किस तरह से हमारा जो इंडियन पार्लियामेंट है वो ब्रिटिश पार्लियामेंट से काफ़ी अलग है और क्या-क्या ऐसे फैक्टर्स है जो मेनली लिमिट डालते हैं हमारे, लिमिट डालते हैं हमारे जो इंडियन पार्लियामेंट की जो सोवेरनिटी है उसके ऊपर में, जिसके अंदर में हमने देखा कि इंडियन पार्लियामेंट क्या है, अ, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन क्या है, वो रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन है। देन हमारे पास क्या है, फेडरल सिस्टम है। उसके बाद हमारे यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ that is the judicial review, ये भी एक लिमिट डालता है इंडियन पार्लियामेंट के ऊपर। फोर्थ चीज़ हमने क्या देखा, fundamental right, and at the last हमने क्या देखा कि किस तरह से जो, अ, इंडियन पार्लियामेंट है ये कांग्रेस, जो अमेरिकन जो कांग्रेस है उससे सिमिलर है और ब्रिटिश पार्लियामेंट से काफ़ी अलग है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम समझेंगे that is next chapter parliamentary committee, इसको हम डिटेल में नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। So that's all for this video, thank you, bye bye.